हेलो एवरीवन, मैं इस वीडियो में आपको IGI aviation customer service agent का जो एग्जाम होने वाला है तो उसी को देखते हुए इस वीडियो को बना रहा हूँ। तो वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। तो आपको मैं बता दूँ, इसमें आपसे जनरल अवेयरनेस के ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन पूछेंगे, एविएशन नॉलेज के ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन पूछेंगे, इंग्लिश नॉलेज के ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन पूछे जाएँगे और एप्टीट्यूड एंड रीजनिंग के ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन पूछे जाएँगे, जिसमें आपको डेढ़ घंटे का टाइम दिया जाएगा, नब्बे मिनट का, और सौ क्वेश्चन कराए जाएँगे। तो आपको मैं बता दूँ, अगर आपको एग्जाम में अच्छा से अच्छा स्कोर करना है तो आपको जो सेक्शन इजी लगता हो, जो सेक्शन आपको इजी लगता हो, जैसे जनरल अवेयरनेस किसी को इजी लगता है तो किसी को एप्टीट्यूड एंड रीजनिंग इजी लगता है, किसी को इंग्लिश लगता है तो किसी को एविएशन नॉलेज। तो जो सेक्शन इजी लगता हो उसी को सबसे पहले अटैम्प्ट करें और जो सिंपल सिंपल क्वेश्चन आपको आ रहे हैं उन्हीं को सबसे पहले सॉल्व करें, ठीक है। उसके बाद मतलब लास्ट में हार्ड क्वेश्चन को करना है आपको, टाइम को देखते हुए, टाइम डेढ़ घंटे है तो उसी को देखते हुए आपको पेपर अटैम्प्ट करना है। तो ये आपको मैं कुछ बातें बताने वाला था। और आपको बता दूं मैं, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दिया करें। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया करें, क्योंकि मैं आपके लिए ही वीडियो बनाता हूँ, तो वीडियो को लाइक कर दिया करें। और हाँ, आपको बता दूँ मैं, इससे पहले आपको मैं साठ वीडियो प्रोवाइड कर चुका हूँ। अगर आपने वो साठ वीडियो अभी तक नहीं देखी हैं तो सभी वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिया है। तो एक ही Playlist में आपको सभी वीडियो मिल जाएंगी और सभी की Playlist मैंने अलग अलग कर दी है। एप्टीट्यूड एंड रीजनिंग की Playlist अलग मिल जाएगी, इंग्लिश नॉलेज के क्वेश्चन की Playlist अलग मिल जाएगी। तो सभी कुछ टॉपिक वाइज मतलब सभी Playlist मैंने अलग अलग कर दिया है। तो सभी Playlist से आप सभी वीडियो को एग्जाम से पहले देख लीजिए। ये वीडियो आपके लिए एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, आप भी सभी क्वेश्चन का आंसर देंगे जो स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। तो पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन क्या है, आधुनिक अर्थशास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? आधुनिक अर्थशास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? चार ऑप्शन को देख लीजिए और इसका राइट आंसर बताइए कमेंट में। तो इसका राइट आंसर है एडम स्मिथ को। ये इसका करेक्ट आंसर है, एडम स्मिथ को अर्थ आधुनिक अर्थशास्त्र का जनक कहा जाता है। सेकंड क्वेश्चन है, कार्ल मार्क्स निम्नलिखित में से किस देश के थे? तो कार्ल मार्क्स निम्नलिखित में से किस देश के थे? तो चार ऑप्शन को देख लीजिए जो आपको दिखाई दे रहे हैं। इसका राइट आंसर क्या होने वाला है? तो इसका राइट आंसर है जर्मनी। कार्ल मार्क्स जर्मनी के थे, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन है, गोबी मरुस्थल किस देश में स्थित है? तो गोबी मरुस्थल किस देश में स्थित है? ये स्थित है मंगोलिया में। इसका राइट आंसर है सी। गोबी मरुस्थल कहाँ पर है? मंगोलिया में।
चौथा क्वेश्चन है, ग्रेट बैरियर रीफ किसके समीप स्थित है? तो ग्रेट बैरियर रीफ किसके समीप स्थित है? इसका राइट आंसर आप बताएंगे। तो चार ऑप्शन को देख लीजिए। पहला ऑप्शन दक्षिण अमेरिका, बी ऑप्शन है यूरोप, सी ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया और डी ऑप्शन है अफ्रीका। तो इसका राइट आंसर क्या है? Australia. Great Barrier Reef Australia के समीप स्थित है। पांचवा क्वेश्चन है, भारतीय हीरा संस्थान कहाँ स्थित है? तो भारतीय हीरा संस्थान कहाँ पर स्थित है? चार ऑप्शन को देख लीजिए, इसका राइट आंसर हमें कमेंट में बताइए। तो इसका राइट आंसर है भारतीय हीरा संस्थान कहाँ पर स्थित है? सूरत में। सूरत कहाँ है? गुजरात में, ठीक है। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। छठवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा राज्य सूची विषय है? तो कौन सा राज्य सूची का विषय है? चार ऑप्शन को देख लीजिए। तो इसका राइट आंसर है ए, न्याय। न्याय राज्य सूची का विषय है। सातवां क्वेश्चन है, निर्वाचन आयोग का प्रमुख कौन होता है? तो निर्वाचन आयोग का प्रमुख कौन होता है? इसका राइट आंसर आप बताएंगे कमेंट में। तो चार ऑप्शन को देख लीजिए। निर्वाचन आयोग का अध्यक्ष कौन होता है प्रमुख? तो चार ऑप्शन है, ए राष्ट्रपति, बी उपराष्ट्रपति, सी प्रधानमंत्री, डी मुख्य निर्वाचन आयुक्त। तो इसका राइट आंसर क्या है? डी मुख्य निर्वाचन आयुक्त। निर्वाचन आयोग का प्रमुख कौन होता है? मुख्य निर्वाचन आयुक्त। आठवां क्वेश्चन है, आनंद मठ के लेखक कौन है? तो आनंद मठ के लेखक कौन है? चार ऑप्शन को देख लीजिए। पहला ऑप्शन है रविन्द्रनाथ टैगोर, बी ऑप्शन है बंकिम चंद्र चटर्जी, सी ऑप्शन है सरोजिनी नायडू और डी ऑप्शन है अरविंद घोष। तो इसका राइट आंसर क्या है? बंकिम चंद्र चटर्जी, ठीक है, ध्यान रख, ध्यान रखेंगे इसका, बीस का करेक्ट आंसर है। नौवां क्वेश्चन है, कायदे आजम किसे कहा जाता है? तो कायदे आजम किसे कहा जाता है? चार ऑप्शन आपको आंसर करना है। तो इसका राइट आंसर क्या होने वाला है? इसका राइट आंसर है मोहम्मद अली जिन्ना। ये इसका राइट आंसर कायदे आजम किसे कहा जाता है? मोहम्मद अली जिन्ना को। दसवां क्वेश्चन है, गदर पार्टी की स्थापना कब हुई थी? तो गदर पार्टी की स्थापना कब हुई थी? चार ऑप्शन को देख लीजिए, इसका राइट आंसर बताइए। तो ए ऑप्शन है 1927 में, बी ऑप्शन है 1913 में, सी ऑप्शन है 1927 में, ये डबल लिख गया, डी ऑप्शन है 1920 में। तो इसका राइट आंसर क्या है? 1913 में। गदर पार्टी की स्थापना कब हुई थी? 1913 में। बीस का करेक्ट आंसर है। ग्यारहवां क्वेश्चन है, एशियन ड्रामा किसकी प्रसिद्ध पुस्तक है? तो एशियन ड्रामा किसकी प्रसिद्ध पुस्तक है? इसका राइट आंसर हमें कमेंट में बताएंगे। तो ए ऑप्शन है B S Minhas, B option है जे जे एस किंस, डी ऑप्शन है गुन्नार मिर्डल और डी ऑप्शन है डेविड रिकार्डो। तो इसका राइट आंसर क्या होने वाला है? इसका राइट आंसर गुन्नार मिर्डल की। एशियन ड्रामा किसकी पुस्तक है? गुन्नार मिर्डल की। सी इसका करेक्ट आंसर है। बारहवां क्वेश्चन है, भारत में ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? तो भारत में ऊर्जा का मुख्य स्रोत क्या है? तो इसका राइट आंसर क्या होने वाला है? इसका राइट आंसर हमें कमेंट में बताएंगे। तो ए ऑप्शन है आणविक परमाणु संयंत्र, बी ऑप्शन है थर्मल पावर प्लांट तापीय संयंत्र, और डी ऑप्शन सी ऑप्शन है जल विद्युत और डी ऑप्शन है सौर। तो इसका राइट आंसर क्या है? तापीय संयंत्र, ठीक है, बीस का करेक्ट आंसर है। तेरहवां क्वेश्चन है, प्रथम भारतीय नोबेल पुरस्कार विजेता कौन थे? तो प्रथम भारतीय नोबेल पुरस्कार विजेता कौन है? तो इसका राइट आंसर बताएंगे आप कमेंट में। चार ऑप्शन को देख लीजिए। ये ऑप्शन है सी वी रमन, बी ऑप्शन है रविन्द्रनाथ टैगोर, सी ऑप्शन है रविंद्र हरगोविंद खुराना और डी ऑप्शन है अमर्त्य सेन। तो इसका राइट आंसर क्या होने वाला है? इसका राइट आंसर है रविन्द्रनाथ टैगोर। प्रथम भारतीय नोबेल पुरस्कार विजेता कौन थे? तो रविन्द्रनाथ टैगोर, बीस का करेक्ट आंसर है। इन चारों को भी नोबेल पुरस्कार मिला है, लेकिन सबसे पहले रविन्द्रनाथ टैगोर को मिला था, ठीक है। इन्हें विज्ञान के क्षेत्र में मिला है सी वी रमन को, और इन्हें अर्थशास्त्र के क्षेत्र में मिला है अमर्त्य सेन को, इन्हें चिकित्सा के क्षेत्र में मिला है हरविंद खुराना को। तो ध्यान रखेंगे। चौदहवां क्वेश्चन देख लेते हैं, भारत के समुद्री मार्ग की खोज किसने की? तो भारत के समुद्री मार्ग की खोज किसने की थी? सी इसका correct answer Vasco da Gama. Vasco da Gama ने भारत के समुद्री मार्ग की खोज की थी, जबकि कोलंबस ने किसकी खोज की थी? अमेरिका की। कोलंबस ने अमेरिका की खोज की थी। पंद्रहवां क्वेश्चन है, पंद्रहवां क्वेश्चन क्या है? भारत में ग्रांड ट्रंक रोड किसने बनवाई थी? तो भारत में ग्रांड ट्रंक रोड किसने बनवाई थी? चारों ऑप्शन से आप आंसर बताएंगे। इसका राइट आंसर क्या होने वाला है? ये ऑप्शन है अशोक, बी ऑप्शन है शेरशाह सूरी ने, सी ऑप्शन है अकबर ने, डी ऑप्शन है हुमायूं ने। तो इसका राइट आंसर क्या है? शेरशाह सूरी ने। शेरशाह सूरी ने भारत में ग्रांड ट्रंक रोड को बनवाया था। सोलहवां क्वेश्चन है, मुगल काल की राजभाषा क्या है थी? तो मुगल काल की राजभाषा क्या थी? ए ऑप्शन है उर्दू, बी ऑप्शन है हिंदी, सी ऑप्शन है अरबी और डी ऑप्शन है फारसी। तो इसका राइट आंसर है फारसी। मुगल काल की राजभाषा फारसी थी। सत्रहवां क्वेश्चन है, प्रसिद्ध सूफी सलीम चिश्ती कहाँ रहते थे? तो प्रसिद्ध सूफी सलीम चिश्ती कहाँ रहते थे? तो इसका राइट आंसर क्या होने वाला है? A option Delhi, B option है अजमेर, सी ऑप्शन है फतेहपुर सीकरी और डी ऑप्शन है लाहौर। तो इसका राइट आंसर है फतेहपुर सीकरी में। प्रसिद्ध सूफी सलीम चिश्ती फतेहपुर सीकरी में रहते थे।
अठारहवां क्वेश्चन क्या है? अठारहवां क्वेश्चन को देख लेते हैं। तुगलकनामा के रचनाकार का नाम क्या है? तो तुगलकनामा के रचनाकार का नाम क्या है? इसका राइट आंसर आप कमेंट में बताएंगे। तो इसका राइट आंसर मैं आपको बता देता हूँ, सी इसका करेक्ट आंसर है, अमीर खुसरो। अमीर खुसरो। तुगलकनामा के रचनाकार कौन थे? अमीर खुसरो, खुसरो, ठीक है, ध्यान रखेंगे। उन्नीसवां क्वेश्चन है, पदार्थ की चतुर्थ अवस्था कौन सी है? तो पदार्थ की चतुर्थ अवस्था कौन सी है? ए ऑप्शन ठोस, बी ऑप्शन तरल, सी ऑप्शन प्लाज्मा और डी ऑप्शन गैस। तो पदार्थ की चतुर्थ अवस्था कौन सी है? प्लाज्मा। सी इसका करेक्ट आंसर है, पदार्थ की चतुर्थ अवस्था प्लाज्मा है। बीसवां क्वेश्चन है, गूगल क्या है? ये पूछा जाता है गूगल क्या है? तो ए ऑप्शन है operating system, B option search engine, C option virus और डी ऑप्शन है ब्राउजर। तो गूगल क्या है? गूगल एक सर्च इंजन है जो सभी यूज करते हैं इसे। गूगल क्या है? Search engine. बीस का करेक्ट आंसर है। इक्कीसवां क्वेश्चन है, इक्कीसवां क्वेश्चन क्या है? सर्वाधिक शक्तिशाली कंप्यूटर कौन सा है? तो सर्वाधिक शक्तिशाली कंप्यूटर कौन सा है? ये ये ऑप्शन है सुपर कंप्यूटर, ये ऑप्शन क्या है? सुपर कंप्यूटर, बी ऑप्शन है माइक्रो कंप्यूटर, सी ऑप्शन है सुपर कंडक्टर और डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या है? सुपर कंप्यूटर। सर्वाधिक शक्तिशाली कंप्यूटर कौन से होते हैं? सुपर कंप्यूटर। ये इसका करेक्ट आंसर है। बाईसवां क्वेश्चन है, सेफ्टी लैंप के आविष्कारक कौन है? तो सेफ्टी लैंप के आविष्कारक कौन है? ए ऑप्शन मार्कोनी, बी ऑप्शन है डेवी और सी ऑप्शन है सोल्स और डी ऑप्शन है ग्राम बेल। तो इसका राइट आंसर क्या है? सेफ्टी लैंप के आविष्कारक कौन है? डेवी। बीस का करेक्ट आंसर है, बीस का करेक्ट आंसर है। तो आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो। तेईसवां क्वेश्चन है, वर्षा की अम्लता किसके द्वारा मापी जाती है? तो अम्लता, वर्षा की अम्लता किसके द्वारा मापी जाती है? तो आप इसका कमेंट में आंसर बताएंगे। तो इस, इसका राइट आंसर है पीएच मीटर के द्वारा। वर्षा की अम्लता को पीएच मीटर के द्वारा मापा जाता है, जबकि बैरोमीटर से वायुदाब को मापा जाता है। हाइग्रोमीटर से क्या मापा जाता है? आर्द्रता को। हाइग्रोमीटर से आर्द्रता को मापा जाता है। अमीटर से क्या मापा जाता है? विद्युत धारा को। तो चार ऑप्शन को देख लीजिए, मैंने आपको बता दिया है। चौबीसवां क्वेश्चन है, चौबीसवां क्वेश्चन क्या है? सबसे कम तरंग दैर्ध्य वाला प्रकाश का रंग कौन सा है? तो सबसे कम तरंग दैर्ध्य वाला प्रकाश का रंग कौन सा है? तो इसका राइट आंसर बताएंगे। चार ऑप्शन को देख लीजिए। ए ऑप्शन है लाल रंग, बी ऑप्शन है पीला रंग, सी ऑप्शन है नीला और डी ऑप्शन है बैंगनी रंग। तो आपको चार ऑप्शन से बताना है सबसे कम तरंग दैर्ध्य किस रंग की होती है। तो इसका राइट आंसर है डी, बैंगनी रंग की। सबसे कम तरंग दैर्ध्य बैंगनी रंग की होती है, जबकि सबसे अधिक तरंग दैर्ध्य किसकी होती है? लाल रंग की। सबसे अधिक लाल रंग की होती है। तो इसे ध्यान रखेंगे।
पच्चीसवां क्वेश्चन है, पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? तो पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? चार ऑप्शन से आपको राइट आंसर बताना है। ये ऑप्शन उन्नीस सौ सॉरी पंद्रह सौ सत्ताईस, बी ऑप्शन है पंद्रह सौ छब्बीस, सी ऑप्शन है पंद्रह सौ उनतीस और डी ऑप्शन है पंद्रह सौ अट्ठाईस। तो इसका राइट आंसर क्या होने वाला है? इसका राइट आंसर है पंद्रह सौ छब्बीस में। पानीपत की प्रथम लड़ाई पंद्रह सौ छब्बीस में हुई थी और द्वितीय पंद्रह सौ छप्पन में हुई थी। ध्यान रखें पंद्रह सौ छप्पन में दूसरी लड़ाई हुई थी पानीपत की और तीसरी लड़ाई कब हुई थी? सत्रह सौ इकसठ में। तीसरी लड़ाई सत्रह सौ इकसठ में हुई थी, पानीपत की तीसरी लड़ाई सत्रह सौ इकसठ में। तो आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दिया करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अब देख लेते हैं मैथ के क्वेश्चन। मैथ के क्वेश्चन देख लेते हैं। अब सभी प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर देंगे, कमेंट में प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर देंगे अगर आप अच्छे से तैयारी कर रहे हैं तो। तो जैसे पहला क्वेश्चन है, एक संख्या को छः से भाग देने पर यह अपने से चालीस कम हो जाती है, तो वह संख्या कौन सी है? तो आपको बताना है वह संख्या कौन सी है। तो जैसे इसे सॉल्व करेंगे, आप इसे ऑप्शन से भी सॉल्व कर सकते हैं और वैसे भी सॉल्व कर सकते हैं। तो आप आपके अकॉर्डिंग इसका राइट आंसर क्या होने वाला है हमें कमेंट में बताएं। तो इसे मैं आपको दोनों तरीके से सॉल्व करके बताऊंगा, ऑप्शन से भी बताऊंगा और वैसे भी बताऊंगा। तो जैसे एक संख्या है, मान लीजिए एक संख्या एक्स है, ठीक है, उसे छः से भाग देने पर छः से भाग दे दिया, ठीक है, तो यह अपने का अपने से चालीस कम हो जाती है। तो मान लीजिए अपने से कितने कम हो जा रही है, चालीस कम। जैसे एक्स है तो एक्स से चालीस कम हो जा रही है, ठीक है, तो वह संख्या कौन सी है? तो एक्स का मान पूछा है इसमें, तो छः से मल्टीप्लाई कर देंगे इधर, छः से मल्टीप्लाई कर देंगे इधर, तो कितना हो जाएगा एक्स is equal to, इधर मल्टीप्लाई करने पर सिक्स एक्स माइनस दो सौ चालीस, छः चौक चौबीस, दो सौ चालीस हो गया। तो x is equal to six x plus six x minus दो सौ चालीस, तो एक्स को सिक्स एक्स मतलब एक्स को इधर ले जाएंगे तो पाँच एक्स बचेगा, इधर दो सौ चालीस को इधर ले आएंगे तो क्या हो जाएगा पाँच एक्स is equal to दो सौ चालीस, ठीक है। और एक्स is equal to क्या आ गया, पाँच से डिवाइड कर देंगे तो एक्स is equal to दो सौ चालीस बटे फाइव, तो पाँच से डिवाइड करने पर क्या आ जाएगा अड़तालीस, अड़तालीस के इसका करेक्ट आंसर होगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा अड़तालीस, डी इसका करेक्ट आंसर। और आपको ऑप्शन से भी बता दूं, अगर आपको ऑप्शन से इस तरह से क्वेश्चन को करना हो तो बहुत ही ईजी कर पाएंगे, मतलब बहुत ही सिंपल तरीके से कर पाएंगे। जैसे मान लीजिए चार ऑप्शन को आपको चेक करना है, तो चार ऑप्शन को चेक करने से पहले ये देख लीजिए तो किस किस में सिक्स से भाग जाता है, ठीक है, तो सिक्स से भाग सभी में जाता है, आपको सभी में दिख रहा है। तो अब उसमें एक एक वन बाई वन चेक करना होगा सभी ऑप्शन को, लेकिन इसमें हम अड़तालीस को ही डायरेक्ट चेक करते हैं क्योंकि अड़तालीस इसका राइट आंसर है। तो आपको अड़तालीस को चेक करेंगे लास्ट में, तो सिक्स से डिवाइड करेंगे, ठीक है, तो कितना आ जाएगा छः अट्ठे अड़तालीस।
तो आठ आ गया। अब बोल रहा है कि यह अपने से चालीस कम हो जाती है। तो जैसे अड़तालीस थी कोई संख्या, ठीक है, तो अड़तालीस में से आठ कम, आठ घटा देंगे तो कितना आ जाएगा? चालीस। तो चालीस मतलब चालीस कम हो रही है, ठीक है। तो वह संख्या कौन सी है? इसका मतलब अड़तालीस है, ठीक है। तो ये इस तरह से आप कर सकते हैं। सत्ताईसवां क्वेश्चन देख लेते हैं। दो संख्याओं का अंतर पाँच है तथा इनके वर्गों का अंतर एक सौ पैंतीस है, इन संख्याओं का योग कितना है? तो देख लेते हैं। तो इन संख्या मतलब इनके इन संख्याओं का योग बताना है ना आपको। तो जैसे इन दो संख्याओं का अंतर कितना, मान लो एक्स और वाई दो संख्या है, एक्स बाईस बाई माइनस कितना है अंतर इनका पाँच है, ठीक है, तथा इनके वर्गों का अंतर एक सौ पैंतीस है। जैसे x square minus y square equal to एक सौ पैंतीस दे रखा है, ठीक है। तो अब आपको बताना है इन संख्याओं का योग कितना है। तो मैं आपको बता दूँ, एक्स माइनस वाई दे रखा है पाँच और x square minus y square दे रखा है एक सौ पैंतीस। तो आपको इस तरह से किस तरह सॉल्व करना है, x square minus y square का आप जानते होंगे फॉर्मूला क्या होता है, x minus x minus y और एक्स प्लस वाई, यही तो होता है। तो एक्स माइनस वाई का हमारे पास मान दे रखा है, तो कितना हो जाएगा, एक्स माइनस वाई का मान दे रखा है फाइव, ठीक है, और हमें एक्स प्लस वाई का मान निकालना है, तो हमें उसमें five into x plus y रख लेंगे इस तरह से, इक्वल टू क्या होता है, एक सौ पैंतीस इसकी वैल्यू दे रखी है एक सौ पैंतीस, तो पाँच से डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा, सत्ताईस, सत्ताईस बार डिवाइड हो जाएगा। तो एक्स प्लस वाई की वैल्यू कितना आ गई, सत्ताईस। तो इसको आप इजीली सॉल्व कर पाएंगे, एक्स प्लस वाई की वैल्यू सत्ताईस आ गई। तो यही पूछा है इन, इन दोनों इन संख्याओं का योग कितना है, तो इन संख्याओं का योग कितना है, सत्ताईस। ये इसका करेक्ट आंसर है। इस तरह आपको सॉल्व करना है। अट्ठाईसवां क्वेश्चन देख लेते हैं। किसी संख्या का चालीस परसेंट का सोलह परसेंट यदि आठ हो तो वह संख्या क्या है। तो आपको जैसे किसी संख्या का चालीस परसेंट, पहले आपको एक्स मान लेते हैं, वो संख्या है एक्स, ठीक है, एक्स का चालीस परसेंट बटे सौ, ठीक है, फिर उसके बाद का सोलह परसेंट, मतलब इसका भी सोलह परसेंट आपको निकालना है बटे सौ इक्वल टू आठ है, आठ दे रखा है, ठीक है। तो आपको इसके इसे सॉल्व करना है, तो पाँच से इसे डिवाइड करेंगे तो पाँच से बीस बार कट जाएगा इधर नीचे, और पाँच से ऊपर कितने बार कट जाएगा, आठ बार। या फिर ऐसे कर लो, जैसे इसे हम पाँच से पाँच से काटेंगे, सॉरी बीस से काटेंगे दो बार कट जाएगा और बीस से पाँच बार, ठीक है। और ये क्या है, ये चार से चार बार और चार से पच्चीस बार, ठीक है। तो इस तरह आ गया। तो अब इसे आगे सॉल्व करेंगे तो इधर चार दूनी आठ, तो ये कट गया आठ, ठीक है। तो इधर पचम पच्चीस, एक सौ पच्चीस आ जाएगा। तो एक्स इक्वल टू क्या आ जाएगा, एक सौ पच्चीस। इसका राइट आंसर क्या आएगा, एक सौ पच्चीस। उसे सॉल्व करेंगे आप तो एक सौ पच्चीस का राइट आंसर आएगा, सी इसका करेक्ट आंसर है। तो इस, इसे आपको इसी तरह सॉल्व करना है।
उनतीसवां क्वेश्चन देख लेते हैं। उनतीसवां क्वेश्चन क्या है? छः सौ छियासठ डिवाइड बाई छः डिवाइड बाई तीन, ठीक है। तो आपको इसे सॉल्व करना है, तो किस तरह सॉल्व कर पाएंगे इसे, इसमें आप, आप कमेंट में आंसर देंगे, सभी ऑप्शन को देख लीजिए और इसका आंसर हमें कमेंट में बताइए। बहुत से स्टूडेंट इसे गलत कर देते हैं, तो आपको मैं आपको इसे बताऊंगा किस तरह आपको सॉल्व करना है। तो इसी इसका आंसर आप बताएंगे कमेंट में। तो इसका राइट आंसर क्या होने वाला है कमेंट में बताएंगे सभी। तो मैं आपको बताता हूँ इसे सॉल्व करके। जैसे कि छः सौ छियासठ, इसे हम भाग से मल्टीप्लाई में करते हैं कन्वर्ट, तो एक बटे छः हो जाता है। इसे भी मल्टीप्लाई में करेंगे तो एक बटे तीन। इसे आप अब आगे सॉल्व कर लीजिए। तो ये कितना हो गया, एक सौ ग्यारह बार कट गया और तीन से कितने बार डिवाइड हो जाएगा, सैंतीस बार। तो इसका राइट आंसर क्या होने वाला है, सैंतीस। तो बहुत से स्टूडेंट इसका बी ऑप्शन दे देते हैं, लेकिन इसका राइट आंसर क्या है, सैंतीस। ये इसका करेक्ट आंसर है, थर्टी सेवन इसका राइट आंसर है। तो आपको मैंने इसीलिए इसी क्वेश्चन को कराया है कि आप इसमें गलती ना करें। तो आपको सॉल्व करना आया होगा। अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो। अब देख लेते हैं अगला क्वेश्चन। तीसवा क्वेश्चन है, यदि दस व्यक्ति किसी कार्य को छः दिन में करते हैं तो पंद्रह व्यक्ति इस कार्य को कितने दिन में करेंगे। तो क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। जब दस व्यक्तियों से कार्य कराया जाए तो वो छः दिन में कर ले रहे हैं, ठीक है, और पंद्रह व्यक्तियों से इस कार्य को कराया जाएगा तो कितने दिन में करेंगे। तो जैसे इसे करते हैं, मैंने आपको पहले ही बताया था किस तरह सॉल्व करते हैं इस टाइप के क्वेश्चन को। तो जैसे दस व्यक्तियों से कराया जा रहा है, छः दिन में कर ले रहे हैं, ठीक है, तो ये टोटल कार्य हो गया। अब हमें कराना है पंद्रह व्यक्तियों से, इक्वल टू कर लेंगे इधर इंटू डे कितने दिन में कर पाएंगे। तो अब जैसे इसे सॉल्व करेंगे तो पाँच से डिवाइड कर देंगे दोनों तरफ, पाँच से डिवाइड करेंगे तो दो बार डिवाइड हो जाएगा, पाँच से डिवाइड करेंगे तीन बार, तीन से इधर डिवाइड हो जाएगा तो तीन दूनी छः, तो दो दूनी चार, कितना आ गया डी इक्वल टू चार। तो डी इक्वल टू चार, चार दिन में वो कार्य को समाप्त कर लेंगे, ठीक है। पंद्रह व्यक्ति जब कार्य पर लगाए जाते हैं तो चार दिन में वो कार्य को समाप्त कर लेंगे। तो डी इसका करेक्ट आंसर है। इसका राइट आंसर क्या है, डी इसका करेक्ट आंसर है, चार दिन में वो कार्य को समाप्त कर लेंगे। तो आपको आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो। और मैं आपको बता दूं, इससे पहले मैं आपको साठ वीडियो प्रोवाइड कर चुका हूं। तो अगर आपने वो साठ वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो एग्जाम से पहले सभी वीडियो को देख लीजिए। और इसका लिंक आपको मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दे दिया है, तो सभी वीडियो को वन बाई वन देख लीजिए एग्जाम से पहले। उन वीडियो से आपको एग्जाम में बहुत ही सहायता मिलने वाली है, तो सभी वीडियो को एग्जाम से पहले ख़त्म कर लीजिए। और हाँ, मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे जो Playlist दिख रही है इसे भी आप देख सकते हैं। तो आप डायरेक्ट यहीं से Playlist को देख सकते हैं। Playlist के थ्रू आप सभी वीडियो को वन बाई वन देख पाएंगे। यहाँ पर भी एक वीडियो दिख रही है, इसे भी जाके देख लीजिए। तो चलिए वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। Thanks for watching my video.